लोगों की सुचना पर मैं भी मतलब अत्रीक स्वास्त कंद्र महमधिया गया था तो देखा गया कि वहां कुछ मैडिसन जो है वो जल रही है अश्कार आप देखरे निउस फोर निशन और मैं स्वाती पांडे आपके साथ बिहार के डिप्टी सीम सह स्वास्त मंत्री तेजस्वी आदो लगातार बिहार के स्वास्त विवस्ता को ठीक करने की कवायत में लगातार एक्शन मूड में नजर आते हैं लेकिन फिर भी बिहा स्वास्त विभाग के तरफ से लापरवाही की जो खबर है वो आए दिन सामने आती रहती है आपको बताए हालिया मामला कटिहार का निकल कर सामने आ रहा है जहां कटिहार में स्वास्त विभाग की बड़ी लापरवाही और बड़ा खेल उजावर हुआ है दरसल स्वास्त थाल सक करने का एक तरीका होता है उससे सब्सक्राइब उनकी हैं कि वहाख को जला दिया गया है कि स्वास्थकन मुहम्मदिया में जो एकस्पारी दमाइब उसको जलाया जा रहा है कि मैं लोगों की सुचना पर मैं भी मतलब अत्रीक्त स्वास्तकेंद्र महमधिया गया था तो देखा गया कि वहां कुछ मैडिसिन जो है वो जल रही है यह जांच का तो भी से है कि क्यों जलाया गया कि मेडिसिन भारी मात्रा में मेडिसिन जलाई जो एक्सपारी थी इसके बारे में तो हलाकि हम वहां के मतलब आरके इसके मेंबर हैं तो कि वहां कि भंडारन की क्या सिती है यह हम लोगों की जानकारी में नहीं है और अगर दवा जलाई गई है तो किस पर सिती में जलाई गई यह जाए है और इस पर जो है हम लोग कल प्रभारिया हिसे भी मिलेंगे उंसे भी बात करेंगे क्युं जलाया गिया उस कमरे में जो है रहे हैं कि पूरे कमरे finipraiddном भरी भृग हुँ है और उसी को जला कर कम क्या जा रहा है इस वर भी कल हम परभारी से बात करेंगे, उनको साथ लेके चलेंगे और उनको बोलेंगे कि आप दोनों रूम खुलवाईए और इस टोक हम देखेंगे कि क्या है दवा किस्तिती क्या नाम वा? मिरा नाम राकेश मुमार सिर्वास्तो, आरकेश मेंबर महमधिया जिस बिहार में जरूरत मन मरीज की जान दवा नहीं मिलने से चला जाता है उस बिहार में अगर एक्सपारी दवा के नाम पर अच्छे दवा को भी आग में जला दिया जाए तो समझ लिजिए दाल में कुछ काला है या पूरी दाल ही काली है दरसल expiry हो चुके या short expiry वाले दवा को लेकर disposal का एक तरीका होता है जिसके तहट ऐसे दवा को पहले जिला दवा भंडार में भेज दिया जाता है जहां से प्रमंडल दवा भंडार और फिर राज जी को भेजा जाना पड़ता है मगर कटिहार के हसन गंज प्रकंड के मुहमदिया अतरिक्त स्वास्त केंद्र में expiry या short dated expiry दवा के अलावे current date जो जिसका अब भी expiry में लंबे समय की वो दवा को भी जिस तरह से भंडारन करके रखा गया है वह विवस्था सवालों के घेरे में और जब इस पर बाते बाहर आने लगी तो ऐसे दवा के खेप गवानन फानन में जला देने की कोशिस जुड़ा एक संगीन मामला सामने आया है स्थानिय लोग जो स्वास्त समीती से जुड़े हुए हैं वह इस पर सवाल उठा रहे हैं और जब इस पर मीडिया अधिकारी उनसे जब बात करते हैं जब मीडिया जो है वो इस अधिकारियों से बात करते हैं और सवाल पुछते हैं तो स्वास्त विभाग के अधिकारी ध प्रकंद स्वास्त कमीटी के हैं उनकी बाहर बात सुन्वाते हैं फिर आपको आर के ठाकूर Getting French हरो जब इसे उस हैंतों सरकारी कम में बाधा ढने का धंकी दिया जाता है स्वास्त मंत्री तेजस्वी आदो लगतार बिहार में स्वास्त विवस्ता को ठीक करने में जॉक्टरों को अलर्ट करने के जो है इसका वायत में लगे हुए हैं लगतार बिहार के जितने भी सरकारी जो होस्पिटल से जितने भी सामुदाइक और प्रात्मिक्ति स्वास्त के वहां के लचर विवस्ता को ठीक करने कावायत में लगे हुए है तो वही दूसरे तरफ जो स्वास्त विभाग के कर्मी है और यह जो स्वास्त केंद्र के कर्मी है वह आए दिन देखिए उनकी किस तरह से लापरवाही सामने आ जाती है जिसके बाद पूरा स्वास्त पटगरे के घेरे में खड़ा नजर आता है फिलाल इस खबर में बस इतना ही आप वीडियो और अप्डेट्स के लिए आप देखते रहे न्यूस पॉर्णेशन